भदोई जिले के और आई छेतर के पूजा पंडाल में आग लगने से हुए भीशन हाथ्षे से उत्तर प्रदेश सासन भी सतर्क हो गया दोबारा ऐसी घटना ना हो इसके लिए प्रदेश के सभी जिलो के पूजा पंडालों में विशे सतरक्ता बरतने के निर्देश दिये गए है इसके साथ ही रविवार की राथ से ही पंडालों में सतरक्ता बरती जाने लगी है वारनसी के भी करीब देर दरजन पूजा पंडालों में काफी भीड होती है रविवार से पंडालों में भीड उमर्में लगी है इसे देखते हुए संबंदी थानाप्रभारी, फायर बिगेट और सभी पुलिस अधिकारियों ने पूजा समितियों के पदाधिकारियों से संपर्क कर उन्हें सुरच्छा के पुख्ता इंतिजाम करने की सक्त हिदायत दी है इसके साथ ही हतुआ मार्केट, जगत गंज, बंगाली टोला, सीम एंगलो बंगाली इंटर कालेज, काली बाडी, मच्छोदरी, शीवपूल, सीगरा इस्दीत भारत शेवाश्रम संग, सनातन धरम इंटर कालेज समेत अन्य पूजा पंडालों में फोर्स की सक्रियता पूलिस कमिशनर ए 37 गड़ेश वा अपर पूलिस आयुक्त संतो सिंग समेत सभी पूलिस अधिकारी पूजा पंडालों की भीड और वहां की व्यवस्ता पर कड़ी नजर बनाये हुए हैं गौरत लब है कि भधोई जिले के और आयचेतर के पूजा पंडाल में भीशन आग से कई लोग जुलस गए हैं इनमें कईयों की हालत गंबीर है इन जुलसे लोगों को भधोई बनारस के अस्पतालों में भड़ती कराया गया है इनमें कुछ लोगों की हालत नाजुक है ग्यानपूर भरती भाई बड़ती एक लिए लोग उसके में पंडाल में थे भीड कितनी थे भीड यारे हजारान अधमी रहें हजारान अधमी रहें आज 500 अधमी तर जड़ गेल हैं कारण क्या था लगनें कि आग लगनें कि वो लैंड मसटकाई बहें सालोई से आग लग अधमी तर दी हैं ऊपर उठे से आप राएं कर जब घटना हुई तुम थे आप अधरी थे अब कारीक्रम चालोग लोग कारीक्रम में देख रहे थे और आग लगी को लगी थी कोई ध्यान जब थोड़ा तेज बढ़ा गया तो सब लोग ध्यान दिये तो आप सब लोग भ हुआ है हमारी परिच्य का एक लोग को बस करेंड वारा था बस वही तब से लाइंग कर गया और बच गया तो कईसे यहां पर लोग अपनी जान बचा के भाग रहे हैं कोई जहरी पार थो वहरी भाग रहा था और कोई आप सब लोग मजे घाल भी हो गया थे गंबी रूप लगाता देखने के लिए चैनल को लाइक करें सब्सकाइब करें बेल आइकन को क्लिक जरू करें